जिन साथियों, आज मैं आपको 12th chemistry के अंतर्गत, जो 12th chemistry में हमारा सेकंड चैप्टर चल रहा था सॉल्यूशन, उस चैप्टर यानी कि विलयन, विलयन के अंतर्गत हम हेनरी का नियम पढ़ेंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट नियम है। ठीक है, देखो इस नियम के अनुसार, नियम क्या कहता है, हेनरी, विलियम हेनरी ने नियम दिया है अपना। विलियम हेनरी ने क्या किया, जो प्रेशर होता है और जो गैस होती है, यानी कि गैस और प्रेशर, इन दोनों के मध्य एक रिलेशन फाइंड किया, यानी कि एक संबंध बताया। उस संबंध को क्या बोलते हैं हम, हेनरी का नियम बोलते हैं। इसने क्या कहा, इस नियम के अनुसार नियत ताप पर, यानी कि जो टेम्परेचर है वो क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। ठीक है, किसी द्रव में कोई भी द्रव भरा हुआ हो, किसी भी द्रव में किसी गैस की कोई सी भी गैस हो, ठीक है, गैस की विलेयता, विलेयता का मतलब उसका घुल जाना, वो जो होती है वो आरोपित दाब के समानुपाती होती है। फिर से समझो, देखो हमारे पास कोई भी द्रव है, इस द्रव में कोई भी गैस घुलेगी, यदि मैं प्रेशर बढ़ा दूं इस पर तो गैस जो घुलने वाली गैस है वो घुलने वाली गैस की मात्रा भी बढ़ती चली जाएगी। इसका कहने का मतलब यह था, यानी कि P अनुक्रमानुपाती X, P क्या है, प्रेशर, यानी प्रेशर बढ़ाएं तो घुलनशीलता, X क्या है, घुलनशीलता बढ़ती जाएगी। देखो समानुपाती का साइन हटाते हैं तो कांस्टेंट लगता है के एच, इस के एच को क्या बोले हम, हेनरी कांस्टेंट। ठीक है, हेनरी का नियम समझ में आया। देखो यह आ गया हमारा, जहाँ P आरोपित दाब, X द्रव में गैस की विलेयता यानी कि घुलनशीलता, हेनरी कांस्टेंट के एच। ठीक है, यदि गैस की विलेयता को, गैस की विलेयता को, गैस की घुलनशीलता को द्रव में घुलने की घुलनशीलता को यदि मोल प्रभाज के रूप में परिभाषित किया जाता है, यानी कि घुलनशीलता को यदि मोल प्रभाज मान लिया जाए, तब प्रेशर मोल प्रभाज के अनुक्रमानुपाती होगा। यानी कि जितना प्रेशर बढ़ाओगे मोल प्रभाज बढ़ेंगे, यानी कि यदि मोल प्रभाज ज़्यादा है उसके तो प्रेशर भी ज़्यादा आरोपित किया गया होगा। ठीक है, ऐसे ही इसमें क्या करेंगे हम, अनुपा समानुपाती हटाएंगे और कांस्टेंट लगाएंगे के एच। ठीक है, क्लियर हो गया। अब जान लेते हैं कि मोल प्रभाज क्या होता है। मोल प्रभाज, देखो मोल प्रभाज क्या है, किसी विलयन में, कोई भी विलयन हो, विलयन में उपस्थित भाई या तो विलेय होगा या विलायक, या तो विलेय हो या क्या हो, विलायक। ठीक है, मोलों की संख्या, इन दोनों के मोल उनकी संख्या, ठीक है, तथा विलयन में उपस्थित संपूर्ण मोलों की संख्या, संपूर्ण का मतलब विलेय प्लस विलायक, जो उनका अनुपात होगा उसको क्या बोलेंगे, मोल प्रभाज या मोल अंश बोलेंगे। देखो विलेय के मोल अंश क्या होंगे, जितने विलेय होंगे, विलेय प्लस विलक, विलय प्लस विलायक के मोल, यानी कि इसके अंतर्गत जितना विलय है और जितना विलायक है उन दोनों को ऐड कर देंगे और डिवाइड कर देंगे, तो ये अनुपात क्या कहलाएगा, विलय के मोल अंश कहलाएंगे। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। देखो यदि विलय के मोल मान लूँ मैं एन, तो विलय के मोल एन तो एन, और विलायक के मोल मान लिया मैंने कैपिटल एन, तो फॉर्मूला क्या बन गया, N upon N plus N. ठीक है, एन खाली क्या है विलय, और एन प्लस एन क्या है विलायक, क्योंकि विलयन किससे मिलेगा हमें, विलय प्लस विलायक से। ऐसे हम फॉर्मूला निकालते हैं विलायक के मोल अंश का, तो विलायक के मोल अंश क्या होंगे, विलायक के मोल बटे विलयन के मोल, यानी कि विलय प्लस विलायक के मोल। तो विलायक के मोल क्या माने हमने, कैपिटल एन, विलय के स्मॉल एन है और विलायक के एन है। ठीक है, अब ध्यान क्या रखना है, जो विलय के मोल होते हैं प्लस विलायक के मोल होते हैं, यानी कि मोल अंश और मोल प्रभाज एक ही है, अलग अलग नहीं है ये दोनों। ठीक है, इन दोनों का योग कितना होता है, एक होता है। यानी कि यदि मैंने विलय के मोल निकाल लिए तो मैं एक में से घटाकर विलायक के निकाल सकता हूँ, और यदि मैंने विलायक के निकाल लिए तो मैं एक में से घटाकर विलय के निकाल सकता हूँ। ठीक है, अब न्यूमेरिकल से समझो, न्यूमेरिकल से क्या समझना है, देखो ये बात तो ध्यान रखनी है कि मोल बराबर भार बटे अणुभार होता है, क्योंकि हमें मोल निकालने आने चाहिए। उदाहरण क्या कह रहा है कि 50 ग्राम C H three O H methyl alcohol को 100 ग्राम जल में घोलकर विलयन बनाया गया है, यानी कि एक विलयन बना लिया, इसको और इसको दोनों को डाला, तो मोल प्रभाज ज्ञात करने में C H three O H के पहले तो हमें पता होना चाहिए कि विलय कौन है विलायक कौन है, तभी तो ज्ञात होंगे। देखो C H three O H पचास ग्राम है, ये इसमें डाला है हमने सौ ग्राम एच टू ओ में। देखो जो कम होगा वो क्या होगा विलय, और जो ज़्यादा होगा वो विलायक। तो डिफरेंस समझ में आया, कम सी एच थ्री है और ज़्यादा जल है, जल क्या है विलायक, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में ही तो कम मात्रा वाली चीज़ को घोला जा सकता है। ठीक है ना। अब यहाँ से हमें निकालने हैं किसके, विलय के मोल, क्योंकि सी एच थ्री के पूछ रहा है ना। अब सी एच थ्री क्या है हमारा, C H three O H क्या है हमारा विलय है, C H three O H क्या है हमारा विलय। तो विलय के मोल प्रभाज क्या होगा, विलय के मोल बटे विलय के मोल प्लस विलायक के मोल, क्योंकि विलय के मोल का फॉर्मूला क्या है, N upon N plus N. इतनी बात क्लियर है। अब स्मॉल एन क्या पढ़ा हमने, स्मॉल एन क्या है, विलय के मोल। अब विलय के मोल क्या होता है, भार बटे अणुभार। तो विलय का भार, विलय का भार कितना है पचास ग्राम, विलय का भार कितना है पचास ग्राम। और अणुभार कैसे निकालते हैं हम, C H three O H का अणुभार कैसे निकाल लेंगे, कार्बन का परमाणु क्रमांक बारह प्लस तीन गुणा एक प्लस ऑक्सीजन के लिए कितना होता है परमाणु भार सोलह और हाइड्रोजन का एक। ठीक है, कार्बन का परमाणु भार कितना होता है बारह, तो बारह प्लस तीन प्लस सत्रह कितना आएगा बत्तीस। तो ये समझ में आया बत्तीस कैसे आया, तो बत्तीस से डिवाइड कर दिया, तो इसके मोल कितने आए भाई वन पॉइंट फाइव सिक्स। किसके मोल आए हैं, ये आए हैं विलय के मोल, तो विलय के मोल हमने यहाँ रख दिए। ठीक है फॉर्मूले में। तो जब एन यहाँ रखा हुआ है तो एन यहाँ भी लिखा हुआ है, ये भी रख दिया, प्लस अभी विलायक के निकालने हैं, तो विलायक के मोल क्या होंगे, विलायक का भार बटे विलायक का अणुभार। विलायक का भार कितना है? सौ ग्राम। अणुभार कितना होता है एच टू ओ का? एच कितना है? दो। हाइड्रोजन का परमाणु भार एक, ऑक्सीजन का सोलह, तो कितना आया? अट्ठारह। तो अट्ठारह से डिवाइड कर दिया गया इसको। डिवाइड करके कितना आया? फाइव पॉइंट फाइव सिक्स। तो एन की वैल्यू यहाँ रख दी वन पॉइंट फाइव सिक्स, इसको ऐड किया सेवन पॉइंट टू टू। इतना तो कैलकुलेशन करनी आनी चाहिए। इसको यदि डिवाइड कर दूंगा तो कितना आएगा विलेय के मोल प्रभाज या मोल अंश कितना आ गए? जीरो पॉइंट टू टू। अब मुझे किसके ध्यान है? विलेय के तो आगे, अब विलायक के कैसे निकाल सकते हैं? मैंने फॉर्मूला बताया, एक में से घटा दो, एक में से जब विलायक के निकल गए तो वन माइनस विलेय के मोल प्रभाज, क्योंकि विलेय के मोल अंश प्लस विलायक के बराबर कितने के? एक के। अब विलेय के तो हमें पता है, तो विलायक के निकालने, तो विलेय को इधर से एक से माइनस कर दिया, तो ये आगे हमारे विलायक के मोल प्रभाज या मोल अंश। ठीक है, ये समझ में आया होगा, इंपॉर्टेंट भी है। देखो अब इंपॉर्टेंट एक चीज़ और बताता हूँ, हेनरी के नियम के अनुप्रयोग। अनुप्रयोग से मतलब जिनका उपयोग हम कहाँ करते हैं। देखो आपने ज़्यादातर देखा होगा जो शीतल पेय होते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स बनाने में सी ओ टू को हाई प्रेशर पर, उच्च दाब पर बोतल में बंद किया जाता है। ठीक है, इस बोतल में बंद करने के लिए क्या करा जाता है, हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर, प्रेशर ज़्यादा रखा जाएगा और उसमें बंद कर दिया जाएगा। और आपने देखा होगा जब बोतल को खोला जाता है, यानी कि शीतल ठंडी बोतल को खोला जाता है, तो उससे क्या होता है, बुलबुले निकलते हैं। बुलबुले निकलने का मतलब ये है कि जो गैस इसमें घुल गई थी हाई प्रेशर पर, वो क्या हो गया, वो प्रेशर मुक्त हो गया, कम हो गया है। ठीक है ना, इसलिए वो बुलबुले निकलते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि अब वो गैस जो घुली हुई थी वो मुक्त हो गई है। ठीक है, उच्च दाब पर फेफड़ों में ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन में मिश्रित हो जाती है, यानी कि यदि ब्लड प्रेशर हाई हो जाए, प्रेशर बढ़ जाए, तो जो ऑक्सीजन फेफड़ों में है वो क्या होता है, हीमोग्लोबिन में मिश्रित होनी शुरू हो जाती है हमारे खून में। ठीक है, नेक्स्ट, समुद्र में हीलियम और ऑक्सीजन, हीलियम प्लस ऑक्सीजन का सिलेंडर लिया जाता है समुद्र में जब जाते हैं, किसके स्थान पर, नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन के सिलेंडर के स्थान पर। क्यों, क्यों लिया जाता है? क्योंकि जो एन टू गैस है वो हाई प्रेशर पर, उच्च दाब पर, हाई प्रेशर पर, उच्च दाब पर हमारे रक्त में अधिक घुल जाती है, जिससे हमें सांस लेने में दिक्कत होती है। इसलिए हम किसका यूज करते हैं, हीलियम और ऑक्सीजन का। ये हेनरी का नियम था, इंपॉर्टेंट है, यदि आएगा तो दो नंबर में आएगा, एक नंबर पर डेफिनेशन प्लस एक नंबर पर अनुप्रयोग। अनुप्रयोग में केवल दो भी लिख सकते हो आप। ठीक है, आज का टॉपिक इतना ही है। यदि आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें और जो न्यू है वो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो शेयर कर दिया करें अपने दोस्तों में। ठीक है।